हेलो गाइस, मैं हूं Ariyan. गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको India Post Office के savings account interest रेट के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। जैसे कि अगर आप India Post Office में अगर Savings Account ओपन करते हैं या फिर अगर आपका ऑलरेडी Savings Account मौजूद है, तब आपके Savings Account के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट आपको दिया जाएगा, कितना दिन अंतर आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा, और साथ ही साथ एक एग्जाम्पल के तौर पे ये भी बताएंगे कि अगर आप आपके Savings Account में अगर 1 लाख बैलेंस मेंटेन करते हैं तब कितना इंटरेस्ट आपको दिया जाएगा। ये सभी बातें आपको डिटेल्स में बताएंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। तो पहले ही आपको जानकारी रखना है कि आपके Savings Account में डेली बेसिस पे आपको बैलेंस मेंटेन करना होगा और किसी भी महीने का 10 तारीख से लेकर उस महीने का आखिरी तारीख तक आपको मिनिमम हर दिन पाँच सौ रुपया आपको Savings Account में बैलेंस मेंटेन करना होगा। क्योंकि अगर आप किसी महीने में अगर 10 तारीख से लेकर आखिरी तारीख तक अगर एक भी दिन अगर पाँच सौ रुपया मिनिमम बैलेंस आप मेंटेन नहीं करेंगे तब उस महीने का Savings Account के ऊपर आपको इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा। तो मेनली आपको यहाँ पे जानकारी रखना है कि हर महीने में 10 तारीख से लेकर उस महीने का आखिरी तारीख तक हर एक दिन आपके Savings Account में मिनिमम पाँच सौ रुपया आपको बैलेंस मेंटेन करना होगा। क्योंकि अगर आप एक भी दिन अगर बैलेंस मेंटेन नहीं करते हैं तब उस महीने में Savings Account के ऊपर आपको इंटरेस्ट नहीं कैलकुलेट किया जाएगा और आपके Savings Account के ऊपर जितना भी इंटरेस्ट बनेगा वो ईयरली बेसिस पे आपको दिया जाएगा, यानी साल में एक बार ही दिया जाएगा। जैसे कि फाइनेंशियल ईयर खत्म होने पर यानी 31 मार्च के बाद आपको Savings Account के ऊपर इंटरेस्ट दिया जाएगा। अगर इंटरेस्ट रेट की बात की जाए तो India Post Office का जो फिलहाल Savings Account के ऊपर इंटरेस्ट रेट है वो है 4%, यानी आपके Savings Account में आप जितना भी बैलेंस मेंटेन करते हैं उसके ऊपर 4% के हिसाब से सिंपल इंटरेस्ट रेट के हिसाब से आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा। यहाँ पे कंपाउंड बेसिस पे आपको इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा। तो चलिए आप एक एग्जाम्पल के तौर पे जान लेते हैं कि अगर आप अपने Savings Account में अगर 1 लाख बैलेंस मेंटेन करते हैं तब उसके ऊपर कितना इंटरेस्ट आपको दिया जाएगा। तो अगर आप अपने Savings Account में अगर 1 लाख बैलेंस मेंटेन करते हैं तो 4% इंटरेस्ट रेट के हिसाब से सिंपल इंटरेस्ट रेट के हिसाब से एक साल बाद आपको 4000 इंटरेस्ट दिया जाएगा। तो अगर ओवरऑल देखा जाए तो India Post Office का जो Savings Account के ऊपर इंटरेस्ट रेट है वो आज के टाइम पे एवरेज इंटरेस्ट रेट है। अगर आप अपने Savings Account में अगर अच्छे खासे बैलेंस मेंटेन करते हैं और अगर आप अपने Savings Account से अच्छे खासे इंटरेस्ट अर्न करना चाहते हैं तब किसी अन्य बैंक में आप Savings Account ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर फिर भी कोई डाउट रहे तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.